जय हिंद फ्रेंड्स, Defence Commando चैनल में आप सभी को स्वागत है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बिहार पुलिस विज्ञापन संख्या दो अब्लिक दो हज़ार उन्नीस, जिसकी कुल कुल पोस्ट की संख्या ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी थी, उसका physical efficiency test Patna Gardani Bagh में चल रहा है। उससे रिलेटेड मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ कि तीस दिसंबर के कितने कैंडिडेट को बुलाया गया था, कितने कैंडिडेट वहाँ पर प्रेजेंट हुए थे, कितने एबसेंट हुए थे, कितने सफल हुए, कितने असफल हुए। मैं सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देना चाहता हूँ। और कितने ऐसे आपको गैंग थे जो कि आपको फर्जीवाड़े तरीके से बहाली करा रहे थे, कितने उतने जो पकड़े गए हैं, जो भी गैंग, उससे रिलेटेड मैं आपको जानकारी दूंगा। और अभी तक कितने गैंग को पकड़ा जा चुका है, कितने फर्जी कैंडिडेट को पकड़ा गया है, मैं सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए वीडियो में कंटिन्यूसली बने रहिएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टफुल और बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। तो आप सभी को मैं इन सारी जानकारी से रूबरू कराना चाहता हूं कि जो भी कैंडिडेट इनसे अनभिज्ञ है, अगर इस न्यूज़ को नहीं जान रहे हैं तो आप इस न्यूज़ को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जो फिजिकल पास कर चुके हैं और जिनका फिजिकल अभी होना बाकी है, तो आप चलिए वीडियो में बने रहिए। वीडियो बहुत ही मतलब मज़ेदार है, आपको लेट किए बिना मैं वीडियो की तरफ ले चलता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऊपर जो हेडिंग बनाई गई है, बिहार जो 30 दिसंबर से रिलेटेड न्यूज़ है, सिपाही बहाली में पकड़े गए 40 फर्जी अभ्यर्थी को पकड़ा गया है सिपाही बहाली में। और अब तक जो कुल अभ्यर्थियों को पकड़ा गया है तो दो सौ चौरासी कैंडिडेट अभी तक जेल जा चुके हैं और 40 ए भी आपको पकड़े गए हैं, ठीक है। और जो भी मतलब रंगदार पकड़े गए हैं, जो आपको फर्जीवाड़े तरीके से घोषित मतलब आप उसमें बहाली कराते थे बिहार पुलिस में, उसमें देखिए तीस लाख से अधिक का ठगी भी कर चुका है। नीरज नाम का व्यक्ति है जो अपने गाँव से। तो मैं सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा, तो चलिए आप वीडियो में कंटिन्यूअसली बने रहिएगा। आप वीडियो आगे की तरफ ले चलता हूँ। इसमें थोड़ा स्क्रैच टाइप के है जिसको पढ़ने में दिक्कत होगी, तो मैं आपको न्यू पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ इस वीडियो में। यहाँ पे देख सकते हैं कि इस पीडीएफ में आपको अच्छी तरह से दिखाई देगी कि न्यूज़ में क्या-क्या मतलब छापा गया है और कितने कैंडिडेट को जो फर्जी थे उनको पकड़ा गया है। और जो भी असल कैंडिडेट है जो अपने मतलब मेहनत के बदौलत इस बहाली में आया, तो उनको डरने की ज़रूरत नहीं है। जो फर्जी कैंडिडेट है वो डरे और वो ऐसा कतई न करे। जो भी अच्छा कैंडिडेट है जिनके अंदर मेहनत है, वो लेबोरियस पर्सन है, तो खुद से इस बहाली में शामिल होने की कोशिश करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार पुलिस की सिपाही भर्ती परीक्षा में फर्जी छात्रों के पकड़े जाने का सिलसिला नहीं रुक रहा है। बुधवार को भी गर्दनी बाग थाने की पुलिस ने 40 फर्जी अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक गर्दनी बाग इंटर कॉलेज में सिपाही भर्ती की लिखित परीक्षा पास कर चुके अभ्यर्थियों के शारीरिक परीक्षण के लिए फिजिकल टेस्ट व कागजों का सत्यापन शुरू किया गया है। सत्यापन के दौरान जब बायोमेट्रिक जांच हुई तो 40 फर्जी अभ्यर्थी निकले हैं, जो आपको 40 फर्जी अभ्यर्थी को गिरफ्तार किया गया है, जिन्हें तुरंत गिरफ्तार कर लिया गया है। इस फर्जीवाड़े में अब तक दो सौ चौरासी लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेजा भेजा जा चुका है। तो 30 दिसंबर को अभी तक आपको जो कैंडिडेट पकड़े गए हैं, तो 30 दिसंबर को 40 कैंडिडेट फर्जी पकड़े गए हैं। और कुल कैंडिडेट की बात की जाए अभी तक तो दो सौ चौरासी कैंडिडेट जेल जा चुके हैं।
ठीक है, मुख्य सरगना अभी भी गिरफ्त से बाहर। बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा में फर्जीवाड़े का खेल लगातार जारी है। पकड़े जाने के डर से कई अभ्यर्थी तो पहुंच ही नहीं रहे हैं और जो पहुंच रहे हैं वह बायोमेट्रिक जांच में पकड़े जा रहे हैं, लेकिन इन सब के पीछे का मुख्य सरगना अभी भी गिरफ्त से बाहर है, उसकी तलाश जारी है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि जो भी मतलब मेन उसका जो लीडर है, जो फर्जी तरीके से बहाली कराते हैं, वो अभी फिलहाल फ़िलहाल अभी फरार चल रहे हैं और उनको अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया है। और ये बिहार पुलिस की बहुत ही बड़ी स्ट्रिक्ट कदम है, जिसकी वजह से देख रहे हैं कि आपको जो भी फर्जी कैंडिडेट वहाँ जा रहे हैं वह पकड़े जा रहे हैं। और मैं आपको आगे जानकारी दे रहा देना चाहता हूँ कि एक दो ऐसे मतलब मुख्य जो लीडर है जो फर्जी तरीके से घोषित कराते हैं उनको भी गिरफ्तार किया गया है। और ये भी जानकारी मैं दूंगा कि कितने कैंडिडेट पास और फेल हुए। तो चलिए आपको मैं बताना चाहता हूँ नेक्स्ट पीडीएफ में। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको लिखा गया है कि 27 नवंबर से चल रहा है फिजिकल टेस्ट। तो बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा में लिखित के बाद विभिन्न पदों पर बहाली के लिए पिछले 27 नवंबर से फिजिकल टेस्ट लिए जा रहे हैं। तो 27 नवंबर से जो भी पिछले जितनी भी बहाली हुई है उसमें जितना भी मतलब आपको पोस्ट था उनका मतलब बारी बारी से 27 नवंबर से ही आपको फिजिकल टेस्ट चल रहा है। जैसे मोबाइल स्क्वाड की चल रही थी, फिर अभी बिहार पुलिस की चल रही है, तो ऐसे मतलब 27 नवंबर से ही चल रहा है। गर्दनी बाग थाना क्षेत्र के पटना हाई स्कूल में सुबह सात बजे से शाम तीन बजे तक फिजिकल टेस्ट चल रहा है। तो सुबह सात बजे से शाम तीन बजे तक चल रहा है। अभ्यर्थी के निशानदेही पर पुलिस द्वारा सेंटर से दो सेटरों को गिरफ्तार किया गया था। तो ये बहुत ही अच्छी कदम है। अगर आप लोग अच्छा से वहाँ पे कोऑपरेट कीजिएगा तो पुलिस के लिए भी अच्छा है, मतलब आपको बहुत ही अच्छा मतलब कदम उठाने के लिए मौका मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे कोई कैंडिडेट ही बताया गया था जिसके द्वारा उन सेटरों को पकड़ा गया था। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, पुलिस है आपके साथ हमेशा रहेगी। पुलिस ने बताया कि जितने भी फर्जी अभ्यर्थी पकड़ाए हैं उन सबों ने अपनी जगह पर दूसरे को लिखित परीक्षा में बैठाकर परीक्षा दिलाई थी और जब फिजिकल की परीक्षा हुई तो बायोमेट्रिक और फोटो पहचान में पकड़े पकड़ लिए गए। तो चलिए अब मैं तो सोलह सौ में से तेरह सौ इक्कीस अभी अभ्यर्थी ही शामिल हुए। तो देखिए यहाँ पे कल की तुलना में आज भी कुछ कम ही कैंडिडेट आए। कल तेरह साढ़े तेरह सौ प्लस कैंडिडेट थे और आज तेरह सौ इक्कीस कैंडिडेट प्रेजेंट हुए हैं। हर दिन केंद्रीय चयन परिषद की ओर से फिजिकल टेस्ट के लिए सोलह सौ अभ्यर्थियों को बुलाया जाता है। सोमवार को तेरह सौ इक्कीस परीक्षार्थी ही शामिल हुए। वहीं दौड़ में पाँच सौ इकतालीस अभ्यर्थी असफल हुए थे। तो यहाँ पे दौड़ में पाँच सौ इकतालीस अभ्यर्थी असफल हो गए थे और सफल कैंडिडेट सात सौ चालीस हुए थे दौड़ में। ऊंची कूद में तथा गोला में गोला फेंक में इक्कीस अभ्यर्थी असफल हुए हैं। तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कैंडिडेट असफल हुए हैं गोला फेंक और आ, क्या कहते हैं ऊंची कूद में। तो जो भी कैंडिडेट की इनमें प्रॉब्लम्स है तो मेरे चैनल के वीडियो लिस्ट में जा कर के उन ऊंची कूद और गोला फेंक से रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं। एवं सात सौ उन्नीस अभ्यर्थी सफल हुए। तो टोटल लास्ट पोजीशन तक आपको सात सौ उन्नीस अभ्यर्थी सफल हुए थे। सेंटर पर मौजूद पुलिस पदाधिकारियों ने बताया कि कोरोना को लेकर के सारे बचाव के उपाय किए जा रहे हैं।
तो कोरोना के देखते हुए भी बचाव का उपाय करते हुए आपको सारी बहाली की प्रक्रियाएँ हो रही है। तो अब आपको मैं बताना चाहता हूँ कि कुछ मतलब सरगना जो है, कुछ मुख्य लीडर जो है, जो फर्जीवाड़े तरीके से बहाली कराते हैं, उनको पकड़ा गया है। तो गांव में ही तीस लाख से अधिक की ठगी कर चुका है नीरज। नौकरी दिलाने का झांसा दे करके ठगी करने वाले नीरज ने नालंदा के हिलसा में भी कई लोगों को ठगी का शिकार बनाया। गांव के लोगों ने बताया कि गांव में कई लोगों से नौकरी दिलाने के नाम पर करीब तीस लाख रुपए ले चुका है नीरज। दो भाइयों में बड़ा है, जबकि छोटे भाई की इस ई रिक्शा की एजेंसी और पिता किसान है। भविष्य निधि में नौकरी दिलाने का करता था वादा। सूत्रों के अनुसार गिरफ्तार नीरज गांव में लोगों से भविष्य निधि में काम दिलाने का वादा करता था। इसके बाद पैसे लेकर उसे फर्जी एग्रीमेंट की कॉपी दे देता था। कैंडिडेट जैसे ही नियुक्ति दिलाने की बात करता था, वह गायब हो जाता था। इस तरीके से कई लोगों से लाखों की ठगी कर चुका था। सूत्रों के अनुसार पूर्व विधायक का बॉडीगार्ड भी ठगी का शिकार हो चुका है। क्या कहते हैं हिलसा थाना अध्यक्ष? तो हिलसा थाना अध्यक्ष सुरेश प्रसाद ने बताया कि पूछताछ में पता चला कि आरोपित नीरज अहमदाबाद में यूडीसी के पद पर कार्य करता है। उसे ठगी की बात स्वीकार कर ली है। पुलिस ने केस दर्ज कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। इसके नेटवर्क का पता लगाया जा रहा है। मालूम हो कि नीरज को मंगलवार की देर शाम जक्कनपुर की पुलिस ने बस स्टैंड से गिरफ्तार किया था। जक्कनपुर की पुलिस को हिलसा पुलिस ने यह सूचना दी थी कि नीरज नाम का व्यक्ति नौकरी के नाम पर ठगी कर कर कहीं भागने के प्रयास में है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी मतलब ठगी का एक आपको आरोप लगा है, नीरज कुमार कोई व्यक्ति है, उन पे हिलसा थाने के, उनसे देखिए कि यहाँ पे बिहार पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी कैंडिडेट अगर बुरे काम कर रहे हैं तो उसका नतीजा बुरा ही आने वाला है। तो आप इस तरह के कदम कतई ना उठा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक और सेटर पकड़ा गया पटना से, जो आपको छपरा और समस्तीपुर का ये सेटर बताया जा रहा है। तो देखिए कई एग्जाम्स में इन्होंने भी सेटिंग कराने की कार्य किए हैं। तो कई परीक्षाओं की सेटिंग करने वाला दो सेटरों को पुलिस ने पकड़ा है। कदम कदम कुआं के थानाध्यक्ष ने बताया कि पुलिस को सूचना मिली थी कि परीक्षा की सेटिंग करने वाले दो सेटर पटना में है। सूचना मिलते ही पुलिस ने काजीपुर और राजेंद्र नगर में छापेमारी कर दोनों को पकड़ लिया। गिरफ्तार आरोपित कुणाल किशोर समस्तीपुर का रहने वाला है, जबकि जितेंद्र छपरा का रहने वाला है। दोनों के पास एक लाख रुपए नकद और दो मोबाइल मिला है, फोन मिला है। केस दर्ज कर उन्हें जेल भेज दिया गया है। पुलिस ने बताया कि दोनों सेटरों के नेटवर्क का पता लगाया जा रहा है। इसके तार यूपी से भी जुड़े हैं। पूछताछ में सामने आया कि इस गिरोह को कई सदस्य लखनऊ में भी है। पुलिस मोबाइल में नंबर की जांच कर रही है। पुलिस मोबाइल में नंबर की जांच कर रही है। जांच के बाद गिरोह के बाकी सदस्यों पर कार्रवाई करेगी। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि बिहार पुलिस कितनी ज़्यादा मेहनत कर रही है, कितनी स्ट्रिक्ट कदम के बदौलत आपने देखा कि तीन तीन फर्जीवाड़े करने वाले को पकड़ा गया है।
तो ये उन मेरे भाइयों बंधुओं के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है जो अपनी मेहनत के बदौलत एग्जाम्स देते हैं और एग्ज़ाम में बैठने की क्षमता रखते हैं। तो आप लोग बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। देखिए यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट सोचते थे कि देखिए यहाँ पे सेटिंग हो रही है, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि बिहार पुलिस कितनी मेहनत करके सबको पकड़ पकड़ के जेल भेज रही है। तो आप देख सकते हैं कि आप लोग के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। तो इस प्रकार का और भी वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए टाइम टू टाइम मेरे चैनल से जुड़े रहे। जय हिंद, जय Bharat, best of luck all my dear subscribers.